बीते दिनों WWE रिंग में मशहूर रेसलर जॉन सीना की गल्फ्रेंड निक्की बिला ने अपनी जुड़मा बेहंब्री के साथ टाइटल होल्डर रॉंडा रोसी को धूखे से पीड दिया था निक्की के इस कारे की जब सोशल साइट्स पर जम कर आलो चैना हुई तो निक्की ने आगे आकर खुलासा किया है कि उन्होंने आखिर क्यों रॉंडा पर धोखे से हमला किया था निक्की ने कहा कि हाँ मैं एक वक्त सोच रही थी कि मैं रॉंडा के साथ दोस्ती बरकरार रखूंगी लेकिन तबी मुझे लगा कि यह है एक मौका भी है जब मैं उसे बेल्ट के लिए फाइट कर सकती हूँ मैंने इसलिए उस पर हमला किया हाँ वो अभी चैम्पिन है लेकिन मैं भी इस रिंग में करीब 12 साल से हूँ यहां मेरी बाद अशाहत है इसलिए मैं उसे सबक सिखाना चाहती थी पता दे कि किसी जमाने में WWE की दिगच पहलवान निक्की बेला और मिक्स मार्शाल आर्ज UFC की पूर्व फाइटर रॉंडा रोसी बहुत अच्छी दोस्त हुआ करती थी लेकिन अब दोनों के बीच जगड़ा होने से दोनों चैम्पियंचिप बेल्ट के लिए एक दूसरे को चुनौती देंगी उधर रॉंडा कहना है कि उन्होंने दोनों बहनों पर भरोसा कर गलती की अब वह उन्हें रिंग में उतर कर जवाब देंगी जॉन सीना के साथ फिर से लॉड़ आई है निक्की बेला जॉन सीना और निक्की बेला को WWE में लाव बाद के तोर पर जानते हैं दोनों के बीच में एक बार दीवार भी आ गई थी जब जॉन सीना ने कहा था कि वह पिता नहीं बनना चाहते जॉन के इस खुला से पर निक्की ने रिष्टा तोने की बात कही थी लेकिन कुछ दिनों बाद जॉन ने कहा कि उन्होंने पिता न बनने का अपना फैसला पीछे से छोड़ दिया है अब तहन निक्की से शादी करेंगे जेड न्यूस की रिपोर्ट